हेलो फ्रेंड्स, आज हम अपने किचन में लेके आए हैं एक अलग तरह की pakode ki recipe जो हम बचे हुए ब्रेड क्रम्स और थोड़ी सी बचे हुए चावल से बनाएँगे, जो बहुत ही crispy और बहुत ही tasty बनके तैयार होगा। इसे बनाना भी बहुत आसान है और ये बचे हुए सामान से ही हम इसे बनाएँगे, जो बहुत ही crispy बनेगा और tasty भी बनेगा। हम इस पकौड़ों को टमाटो केचप और मेयोनीज़ के साथ सर्व कर कर लेंगे। तो चलिए इस रेसिपी को हम बनाना शुरू करते हैं। Welcome back to my YouTube channel Shilpi house wife kitchen में आप सभी का स्वागत है। हमने यहाँ पे ले लिया है एक कटोरी के करीब ब्रेड क्रम्स। हम जब कोई रेसिपी बनाते हैं तो इस तरह से ब्रेड्स बहुत बच जाते हैं। तो और यहाँ पे हमने ले लिया है दो बड़े साइज़ का प्याज और दो आलू बॉईल हुआ हुआ उसको भी मैश कर लिया है हमने और एक जो है एक गाजर को भी कद्दूकस करके ले लिया है और एक कटोरी यहाँ पे बचे हुए जो चावल थे उसे भी हमने ले लिया है। अब यहाँ पे मैंने अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट बना के ले लिया है। आप इसको चाहिए तो आ, मतलब कि बारीक भी काट सकते हैं। यहाँ पे अब हमने डाल दिया आधा चम्मच जीरा, आधा चम्मच के करीब अजवाइन और यहाँ पे डाल देंगे आधा चम्मच के करीब हल्दी पाउडर। अब हमें में क्या करना है, इन सब चीज़ों को खूब अच्छी तरह से मिक्स करना है। अभी हमने यहाँ पे ना तो नमक डाला है ना पानी डाल रखा है। तो पहले हम इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे, जिससे हमें पता चल जाएगा कि हमें यहाँ पे कितने पानी की ज़रूरत पड़ेगी। प्याज भी थोड़ा सॉफ्ट होता है, मतलब कि इसमें पानी का असर होता है, चावल भी है, गाजर भी है, तो इसलिए पहले हम इसको खूब अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो अब देखेंगे कि यहाँ पे हमने इसको मिक्स कर लिया। अब यहाँ पे हम डाल देंगे एक छोटी कटोरी से बेसन, जिससे क्या होगा कि ये अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगा। और यहाँ पे अब हम डाल देंगे स्वाद के अनुसार नमक, और अगर आप चाहें तो यहाँ पे चाट मसाला या गरम मसाला भी ऐड कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे थोड़े से गरम मसाले डाले। अब यहाँ पे हमें लेना है दो चम्मच के करीब पानी। जिस कटोरी में मैंने चटनी पीस के ली थी ना, उसी में हमने ले लिए थे थोड़े से पानी, और पानी डाल के इसको अच्छी तरह तरह से हमने इसको मिक्स कर लिया है। अब इसे हमें करना है फ्राई। तो चलिए अब इसको हम फ्राई करते हैं। हमने रख लिया है यहाँ पे गैस पे एक कढ़ाई और इसमें हमने डाल दिया है तेल। तेल हो गया अच्छी तरह से गर्म। अब इसमें हम डालेंगे पकौड़े। पकौड़े हम जितना तेल है उस हिसाब से इसमें हम पकौड़े डाल देंगे और पकौड़ों को फ्राई करेंगे। पकौड़ों को हम crispy होने तक इसको हम फ्राई करेंगे। तो चलिए हम इसे फ्राई कर लेते हैं। कभी कभी क्या होता है कि जब हम कोई रेसिपी बनाते हैं, जैसे ब्रेड्स की मिठाई बनाते हैं या कुछ बनाते हैं, तो उसमें ब्रेड के ब्राउन वाले हिस्से बच जाते हैं या घर में कभी एक कटोरी चावल बच जाता है, तो हमें समझ में नहीं आता है इन सब चीज़ों का क्या करें। तो इन सब चीज़ों को मिक्स करके हम बहुत ही अच्छी तरह से बहुत ही अच्छा नाश्ता बना सकते हैं सुबह शाम के टाइम चाय के साथ खाने के लिए। तो देखिए हमने ये बचे हुए चावल और बचे हुए ब्रेड क्रम से बहुत ही tasty यहाँ पे पकौड़ी बना के तैयार कर लिया है। तो अब इसी तरह से जितने भी हमने यहाँ पे तैयार कर रखे हैं सबका हम पकौड़ी इस तरह से बना लेंगे। पकौड़ी बहुत ही tasty बनेगा। आप इसके साथ खाने के लिए अगर चाहे तो टमाटर की चटनी या हरी धनिया की चटनी पीस के रेडी कर लीजिए। तो मैंने इसके साथ कोई चटनी नहीं बनाया है, मैं इसको टमाटो केचप और मेयोनीज़ के साथ सर्व करूँगी। तो मैंने यहाँ पे जो है जितने भी पकौड़े थे सारे पकौड़ों को फ्राई कर लिया। पकौड़े थोड़ा मीडियम आंच पे हम इसको जब फ्राई करेंगे तो पकौड़े अंदर तक एकदम मतलब पक भी जाएंगे अच्छी तरह से और एकदम crispy भी होंगे। ये देखिए, अगर आपको पकौड़े फ्राई करते समय अगर आपके प्याज या मतलब कि वो फैल जा रहा है तो आप वहाँ पे थोड़े और भी बेसन ऐड कर सकते हैं, जिससे कि पकौड़े एकदम बदे बदे से बनेंगे। तो ये देखिए पकौड़े लग रहे हैं ना एकदम, और इसमें हमें ज़्यादा प्याज डालने की भी ज़रूरत नहीं पड़ी है और न ज़्यादा कुछ, बस थोड़ी थोड़ी चीज़ें हमने यहाँ पे ऐड कर ली है अपने मतलब कि जो हमारे पास चीज़ें मौजूद थी वही वही चीज़ें हमने डाल दी है। तो पकौड़े हमारे यहाँ पे बन के रेडी हो गए हैं। तो चलिए अब इन पकौड़ों को हम सर्व भी करके दिखाएंगे। लग रहा है ना एकदम crispy crispy pakode यहाँ पे बन के रेडी हो गया है। तो चलिए हम क्या करते हैं कि इन पकौड़ों को सर्व कर लेते हैं। तो ये देखिए हमने पकौड़ों को एक प्लेट पे निकाल लिया। इसको मैंने टमाटो केचप और मेयोनीज़ के साथ सर्व कर लिया है। इसे शाम को जो है इस रेसिपी को बनाइए तो इसको चाय के साथ खाने में बहुत ही अच्छा लगता है और बहुत ही कम समय में, मतलब बहुत ही कम चीज़ों में, मतलब जो आपके घर में मौजूद, अगर आपके पास गाजर नहीं है तो वो ज़रूरी नहीं है गाजर यहाँ पे डालना, मतलब कि प्याज से बचे चावल और बचे हुए ब्रेड क्रम से भी आप इस रेसिपी को बना सकते हैं। तो नाश्ता हमारा यहाँ पे बहुत ही अच्छी तरह से बन के रेडी हो गया और बहुत ही crispy और बहुत ही टेस्टी बना हुआ है। तो आप भी इस रेसिपी को ट्राई करिए और अपना एक्सपीरियंस बताइए कि ब्रेड क्रम से पकौड़ी कैसी बनी हुई है। तो चलिए हम एक पकौड़े को आपको पास से भी तोड़ के भी दिखाएंगे। बहुत मतलब कि एक या दो प्याज में पकौड़े बन के रेडी हो गए। तो ये देखिए पकौड़े अंदर तक बहुत ही अच्छी तरह से पक गए हैं और पकौड़े crispy भी बहुत अच्छी तरह से बने हुए हैं। तो आप भी इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें। अगर हमारी वीडियो आपको पसंद आई है तो प्लीज़ आप हमारी वीडियो को लाइक करिए। चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन की घंटी को प्रेस करना ना भूलें। हो सके तो आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मेरे किचन का नाम है shilpi house wife kitchen. Thank you.